Hello फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे न्यूमेरिकल रिवेट कनेक्शन का, जिसमें हमें न्यूमेरिकल गिवन है कैलकुलेट द Efficiency. हमें Efficiency फाइंड आउट करनी है एंड स्ट्रेंथ फाइंड आउट करनी है और single riveted lap joint. हमारे पास single rivet lap joint है when two plates of 12 mm and 16 mm। अगर lap joint होता है तो दो प्लेट्स को ओवरलैप करते हैं। सो सेम यहाँ पर टू प्लेट्स को ओवरलैप किया गया है। एक प्लेट की थिकनेस है 12 mm एंड दूसरी की है 16 mm। Thick have been joint single riveted lap joint, single riveted के साथ उसे कनेक्ट किया गया है। एंड ये वैल्यूज़ हमें गिवन है। ये वैल्यू जो एफ एस है ये है सेफ शीयरिंग स्ट्रेंथ हमारी 94.5 मेगापास्कल और इसको बोल सकते हैं 94.5 न्यूटन पर स्क्वायर mm, because 1 megapascal कितना होता है 1 न्यूटन पर स्क्वायर एम एम। उसके बाद एफ टी ये होता है हमारा सेफ टीयरिंग स्ट्रेंथ, क्योंकि हम लोग स्ट्रेंथ फाइंड आउट करनी है। स्ट्रेंथ फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं, शीयरिंग, बीरिंग एंड टीयरिंग। ये उन सभी की क्या है, बीरिंग स्ट्रेंथ है, सेफ बीरिंग स्ट्रेंथ, जिसकी वैल्यू हम लोग फाइंड आउट करते हैं। और इसको हम लोग लिख सकते हैं 150 न्यूटन पर स्क्वायर एम एम और इसको लिख सकते हैं 212 न्यूटन पर स्क्वायर एम एम। इसके बाद हमें ये एक फिगर गिवन है, उसने बोला है सिंगल रिवेट। सिंगल रिवेट के बाद अगर फुल विड्थ को हम लोग कंसीडर करते हैं तो इसमें तीन रिवेट आती हैं। सो तीन रिवेट्स 20 एम एम डाया, इसको यूज़ किया है प्लेट में। सो डाया गिवन है 20 एम एम। जब हम प्लेट यूज़ करते हैं तब डाया हो, जो डाया होता है ये होता है नॉमिनल डाया, इसको कन्वर्ट करते हैं ग्रॉस डाया में। देन ये हमें एज डिस्टेंस गिवन है, इसको बोलते हैं सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस को बोलते हैं gauge 50 M M, centre to centre distance again 50 M M. Then ये होता है आ, हमारा एज डिस्टेंस। उसके बाद हमें लेंथ गिवन है। तो इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। इस न्यूमेरिकल को हम स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे स्टेप वन। स्टेप वन में हम लिखेंगे जो जो हमें गिवन होता है, इसमें लिखेंगे हम गिवन डाटा। सबसे पहले हमें गिवन है कि हमारे पास थिकनेस ऑफ प्लेट है 12 mm एंड 16 mm। यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले थिकनेस ऑफ प्लेट। हम लोग हमेशा थिकनेस स्मॉलर प्लेट की अज्यूम करके चलते हैं। सो स्मॉलर की थिकनेस आ गई हमारे पास 12 mm। उसके बाद हमारे पास है एज डिस्टेंस।
इसको डिनोट करते हैं एम के साथ, ये है हमारे पास थर्टी एम एम। उसके बाद हमारे पास है गेज डिस्टेंस, इसको डिनोट करते हैं जी के साथ, इसको लिखते हैं फिफ्टी एम एम। इसको गेज डिस्टेंस भी बोल सकते हैं और इसको पिच भी बोल सकते हैं। सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमारे पास है पिच, तो ये भी हो गया हमारा फिफ्टी एम एम। उसके बाद हमें लेंथ टोटल गिवन है, लेंथ ऑफ प्लेट एल हमें गिवन है वन सिक्सटी एम एम। उसके बाद हमारे पास एफ एस गिवन है। एफ एस को हम और लिख सकते हैं सिग्मा, जो हमारा आता है सेफ शीयरिंग स्ट्रेंथ का, इसको लिखते हैं tau V F is equal to हमारे पास है ninety four point five newton पर स्क्वायर एम एम। और है हमारे पास एफ टी और है हमारे पास एफ बी। जो एफ टी होती है इसको लिखते हैं सिग्मा ए टी, जो है हमारे पास वन फिफ्टी न्यूटन पर स्क्वायर एम एम। और सिग्मा जो हमारा एफ बी होता है इसको लिखते हैं सिग्मा पी एफ, जो हमारे पास वैल्यू है two one two newton पर स्क्वायर एम एम। सो ये है हमें गिवन वैल्यू और रह गया हमारा डाया, हमें गिवन है डाया ऑफ रिवेट। डाया ये है हमारा nominal dia, nominal dia of rivet हमें गिवन है ट्वेंटी एम एम। हमने प्लेट यूज़ की है बिकॉज यहाँ पर है single riveted lap joint when two plates, plate use की है। जब प्लेट यूज़ करते हैं अगर तो डाया हमारा ट्वेंटी एम एम होता है और ट्वेंटी फाइव एम एम से कम होता है तब हम इसमें ऐड करते हैं वन पॉइंट फाइव। अगर ये ट्वेंटी एम एम और ट्वेंटी फाइव के बीच में हो, ट्वेंटी फाइव एम एम से कम हो, अगर तो डाया हमारा ट्वेंटी फाइव एम एम से ज़्यादा होगा तो हम इसमें टू ऐड करेंगे ग्रॉस डाया बनाने के लिए। तो यहाँ से हमारा, यह है हमारा कैपिटल डी, तो यहाँ से आएगा हमारा ग्रॉस डाया ऑफ रिवेट जिसको डिनोट करते हैं स्मॉल डी के साथ। ये ट्वेंटी फाइव एम एम से कम है तो इसमें वन पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा twenty one point five, twenty one point five M M. अब हम सॉल्व करेंगे स्टेप नंबर टू। हमने क्या फाइंड आउट करनी है, strength and then efficiency. So step number two में हम फाइंड आउट करेंगे strength of the joint. Strength find out करने के लिए हमने फाइंड आउट करना है तीन, तीनों load, first shearing, second bearing, third tearing. So start करते हैं। फाइंड क्या करना है हमने, strength of the joint, strength of the joint. First हमने फाइंड आउट करना है शीयरिंग स्ट्रेंथ।
Shearing strength of the joint, जिसको डिनोट करते हैं हम पी एस के साथ, जिसका फॉर्मूला होता है P S is equal to N number of rivet tau V F. Tau V F होता है हमारा shearing safe shearing strength multiply by pi D square upon four. Number of rivets हमें गिवन है, यहाँ पर लिखा है three rivets, so number of rivets हमारे three multiply by tau V F की वैल्यू 94.5, तो यहाँ पर लिखा है 94.5 multiply by pi into small D की वैल्यू 21.5 का स्केयरिंग डिवाइडेड बाय फोर। इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व किया 21.5 का squaring multiply by pi 3.14 divided by four multiply by 94.5 multiply by three. यहाँ से हमारी वैल्यू आएगी one zero one zero two eight seven two point five eight newton. और फाइंड आउट करना है second bearing strength, bearing strength of joint, जिसको डिनोट करते हैं पी बी के साथ, जिसका फॉर्मूला होता है P B is equal to N number of rivet sigma P F safe bearing strength multiply by dia multiply by thickness of plate. Number of rivet three multiply by sigma P F की value two one two newton per square M M, यहाँ है two one two multiply by dia है ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव, थिकनेस लेनी है ट्वेल्व एम एम। तो इसको सॉल्व किया three multiply by two one two multiply by twenty one point five multiply by twelve, ये आंसर आएगा हमारा one six four zero double eight newton. Then third हमने फाइंड आउट करना है tearing strength, tearing strength of joint जो होता है पी टी, जिसका फॉर्मूला होता है P T is equal to, ये होता है हमारा sigma A T multiply by B minus N D multiply by T.
सिग्मा एटी की वैल्यू है हमारे पास 150 न्यूटन पर स्क्वायर एम एम, तो यहाँ पर लिखेंगे 150 मल्टीप्लाई बाय बी, हमारे पास विड्थ कितनी है, विड्थ का मतलब कि हमारे पास लेंथ कितनी है, ये होती है प्लेट की विड्थ और प्लेट की लेंथ। विड्थ है हमारे पास 160, यहाँ पर लिखेंगे 160 minus number of rivets 3 multiply by 21.5 multiply by thickness 12। इसको सॉल्व करेंगे, सबसे पहले मल्टीप्लाई इसके साथ माइनस करेंगे, 21.5 मल्टीप्लाई बाय 3, 160 में से माइनस करेंगे 64.5, मल्टीप्लाई करेंगे 150, मल्टीप्लाई करेंगे 12, हमारे पास आंसर आएगा 171900। हमारे पास स्टीयरिंग स्ट्रेंथ आई 171900 न्यूटन। इसके बाद हमने फाइंड आउट करना है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ होता है जो हमारा शीयरिंग, हमारा बीयरिंग और टीयरिंग में से सबसे लीस्ट वैल्यू आती है वो आती है स्ट्रेंथ। सो सबसे लीस्ट है हमारा 102872.58 न्यूटन, ये हमारी लीस्ट वैल्यू है, तो हमारा स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कितना आ गया 102872.58। देयरफॉर हम लिखेंगे strength of the joint is equal to आया हमारा one zero two eight seven two, two eight seven two point five eight newton. ये हमने फाइंड आउट कर ली स्ट्रेंथ। इसके बाद हमें फाइंड आउट करनी है Efficiency. Efficiency फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है, इसको करेंगे हम स्टेप नंबर 3 में। हमने फाइंड आउट करनी है Efficiency ऑफ द जॉइंट, इसको डिनोट करते हैं न्योटा इज इक्वल टू, इसका फॉर्मूला होता है स्ट्रेंथ ऑफ द जॉइंट, जितनी हमारी स्ट्रेंथ आई है जॉइंट की, of the joint divided by strength of solid plate, strength of solid plate multiply by 100। So strength of the joint हमारे पास है 1028, देन हमारे पास स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट नहीं है, तो इसको फाइंड आउट करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, जिसका फॉर्मूला होता है sigma AT multiply by width into thickness. Sigma AT की वैल्यू है हमारे पास 150, तो यहाँ पर लिखेंगे 150 मल्टीप्लाई बाय विड्थ है हमारे पास 160, थिकनेस है 12, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम 150 मल्टीप्लाई बाय 160 मल्टीप्लाई बाय 12, तो ये आएगा two double eight triple zero, two double eight triple zero newton. इसको पुट करेंगे यहाँ पे हमारे पास Efficiency की वैल्यू आएगी। Efficiency is equal to strength of the joint 102872.58 divided by two double eight one two three zero multiply by hundred. इसे Efficiency आएगी हमारे पास, यह है हमारे पास वैल्यू गिवन टू डबल एट, यहाँ से इसको डिवाइड करना है, सो लिखेंगे one zero two eight seven two point five eight divided by answer किया मल्टीप्लाई बाय, तो यह है thirty five point seven one nine है तो सेवन टू हम लोग अज्यूम कर सकते हैं, thirty five point seven two percentage answer. तो ये है हमारा आंसर, हमने फाइंड आउट किया Efficiency, देन फाइंड किया स्ट्रेंथ। Thank you.